पत्नी से अनैतिक संबंध के संदेह में कुख्यात रंजीत सफेलकर द्वारा की गई मित्र विशाल पैसाडेली की हत्या को हादसा बताए जाने के प्रकरण में हत्या और आपराधिक षड्यंत्र की धाराएं जोड़ी गई है। सावनेर की अदालत ने इस प्रकरण की पुनः जांच आरंभ करने की अनुमति दी है। इस प्रकरण में रंजीत और कालू हाटे सहित छह आरोपी लिप्त है। विशाल की हत्या के चौदह साल बाद यह कार्रवाई शुरू की गई है।
कामठी निवासी 32 वर्षीय विशाल पैसा डेली की रंजीत और कालू से मित्रता थी। रंजीत को विशाल के अपने पत्नी से अनैतिक संबंध होने का संदेह था। इसमें उसने 23 मार्च 2007 को कालू के माध्यम से विशाल को अपने घर बुलाया। वहां पिटाई कर शराब पिलाने के बाद कामटी छावनी की वारेगांव पुलिया पर स्कूटर के पास सुलाकर स्कॉर्पियो से कुचल दिया था। शव को 10 फुट गहराई में फेंक दिया था। इस प्रकरण में खापरखेड़ा में दुर्घटना का मामला दर्ज कर उसमें विशाल की मौत होना बताया गया। फर्जी व्यक्ति को आरोपी वाहन चालक के तौर पर पेश कर सच्चाई को छुपा दिया। मनीष श्रीवास हत्याकांड में crime ब्रांच को सच्चाई पता चली। crime के यूनिट चार के एपीआई ओम सोनटक्के के दल ने इसकी जांच कर चौदह साल बाद सच्चाई को सामने लाया। इसमें सफेलकर टोली द्वारा योजनाबद्ध तरीके से साजिश को अंजाम दिए जाने का खुलासा हुआ। ये जांच रिपोर्ट ग्रामीण अधीक्षक राकेश ओला को भेजी गई। खापरखेड़ा के पीआई भटकर ने सावनेर कोर्ट में इस रिपोर्ट को पेश किया, जिसके आधार पर अदालत ने प्रकरण की पुनः जांच आरंभ करने की अनुमति दे दी। इसके आधार पर अब सफेलकर टोली के खिलाफ हत्या, आपराधिक षड्यंत्र आदि धाराओं के तहत आरोप पत्र पेश कर मामला चलाया जाएगा। फिलहाल सफेलकर टोली जेल में है।